Hello guys, sushant singh rajput case में rhea chakraborty और rhea chakraborty के वकील satish manesinde को लेकर एक बहुत ही बड़ी और हैरान कर देने वाली न्यूज़ सामने आ रही है। जैसा गाइस आप सबको पता है कि rhea chakraborty के खिलाफ साथ में ही टोटल 33 लोगों के खिलाफ एनसीबी ने जो है चार्जशीट फाइल कर दी है और जो है चार्जशीट फाइनल रिपोर्ट उनकी तरफ से दे दिया गया है। उसमें जो है आरोप सिद्ध कर दिया गया है और बहुत सारे एविडेंस जो है थर्टी, थर्टी थाउजेंड पेज का जो एविडेंस है वो जो है पब्लिक के सामने भी एनसीबी ने कर दिया है और उसको जो है कोर्ट में जो मेन एविडेंस है वो कोर्ट में दिखाने वाली है। और एनसीबी के जो मेन ऑफिसर हैं उन्होंने ये चीज़ कंफर्म कर दिया कि उसमें कुछ ऐसे एविडेंस हैं जिससे rhea chakraborty सीधे सीधे जेल में जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात, अभी satish manesinde की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ रही है और rhea chakraborty को लेकर। जैसा कही या तो मुंबई हाई कोर्ट को खरीद लिया गया है satish manesinde के द्वारा, या तो फिर पूरा का पूरा मुंबई हाई कोर्ट जो है satish manesinde के अंडर में चलता है, क्योंकि जो बयान जो है satish manesinde ने इस टाइम दिया है वो बहुत ही ज़्यादा हैरान कर देने वाला है। satish manesinde ने एक ट्वीट किया है, उस ट्वीट में उन्होंने सीधे सीधे बोला है कि एनसीबी ने जो 30,000 पेज का जो भी जो भी उन्होंने एक चार्जशीट दाखिल किया है उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि rhea chakraborty को जेल में ले जा सके। उन्होंने सीधे सीधे ये बात बोली कि rhea chakraborty के खिलाफ ऐसा कोई भी एविडेंस एनसीबी की टीम ने नहीं दिया है जिससे कि rhea chakraborty जेल में जा सके और rhea chakraborty को कुछ भी नहीं होगा। और उन्होंने लास्ट में लिखा है कि जय हिंद। साथ में एक चीज़ इसको देख के ये चीज़ हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जा रही है, या तो satish manesinde ने माने शिंदे के अंडर में ही पूरा मुंबई हाई कोर्ट चलता है, या तो rhea chakraborty ने सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट के जज को खरीद लिया है। इसीलिए जो है इस तरह से satish manesinde जो है बयान दे रहे हैं कि rhea chakraborty को कुछ होगा ही नहीं, क्योंकि जो एविडेंस एनसीबी की टीम ला के सामने ला रही है वो पूरी तरह से एक फुसकी बम है, उससे कुछ भी होने होने वाला नहीं है। तो ये बहुत ही ज़्यादा अपने आप में ही एक सवाल उठता है कि आखिरकार satish manesinde जो कि अभी केस हाई कोर्ट में अभी सुनवाई हुई भी नहीं, उसके पहले ही उन्होंने थर्टी थाउजेंड पेज का जो है जो चार्जशीट फाइल की गई है उसको पढ़ लिया है और बोल दिया कि एक ही दिन में उन्होंने पढ़ भी लिया और ये बोल दिया कि ऐसा कुछ भी एविडेंस उसमें है ही नहीं। मतलब सीधे सीधे एक तरीके से चैलेंज करना, एक तरीके से मान सकते हैं आपकी मुंबई हाई कोर्ट के जज को चैलेंज किया जा रहा है और मुंबई हाई कोर्ट के जज जो हैं हाई कोर्ट कुछ भी नहीं कर पाएगा rhea chakraborty का, ये उनके ट्वीट से लग रहा है। तो गाइस आपका क्या ओपिनियन है, satish manesinde जिस तरह से बोल रहे हैं कि rhea chakraborty को कुछ नहीं होगा और एनसीबी ने जो चार्जशीट फाइल की है वो पूरी तरह से फुसकी बम है, क्या आपको लगता है कि ऐसा ही है? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें।